नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयू 22 एर्स है और ये एक साल से जोतिश सास्तर के स्टूडेंट भी है और इन्होंने धन्यवाद भी दिया है कि पामेश्ट्री आपके कारण में काफी सिख बाया पर पामेश्ट्री के अंदर सबसे ज़्यादा जो मिश्टेक होती है लोगों की वो साइनों को पैचानने में एक स्क्वेर आपके हाथ में है और उस पर अगर जरासा भी इस तरह से देखा तो लोग ऐसा समझ लेते हैं दोिए मेरी फीश्ट आइन का इतना क्रेज रोगों को पामिश्ट्री के अंदर नोड़ाट फीश्ट व्यक्ति को बहुत बेनेफिट दिलाती है पर कौनसे स्थान पर होती है और क्यां पर होने पर बेनेफिट होती है हर जगह फीश्ट आइन होने से कोई पैसा आपके पास आ जाता है ऐसा नहीं है पर्टिकुलर सेंटर है उसके और उस साइन को समझने में बहुत लोगों की गलतिया होती है जैसे इनके चंद्रपरवत का उधारण ले यह चंद्रपरवत पर यह स्कुएर दिख रहे हैं और इस स्कुएर के अंदर आपको इस तरह से एक फिश साइन समझ लेता है यह पामेश्री के अंदर बहुत जादा गलतिया चलती है और खुश भी होते व्यक्ति अगर आपके हाथ में अगर पॉजिटिव साइन है तो उसका इंपेक्ट आपके जीवन में होगा होगा और होगा अगर आपकी यहां पर फिश साइन है तो आ इतनी यातराय होती है विए वैग्ति के जीवन में इतने यातराय करता है जब चंद्र परवत पर फिश यह अगर कोई साइन है मैं स्टूडेंट है इसके लिए इनको समझा रहा हूं सैनों को समझना भौत हाड हैं वो अगर आपको आगया तो आपको पामेश्री ईजी लि इसमें है यहीं नहीं, बहुत सिंपल है, यानि जिसके पास कम बुद्धी है, वो आरहम से पामेश्टी सीख सकता है, जिसके पास ज्यादा बुद्धी है वो ऐस्ट्रोलोजी में जा सकता है, पर पामेश्टी में आपको clear cut डिखेगा, एक line cutty, यानि आपको कोई ने कोई आर यह एक माइनस पॉइंट है उसके अलावा पामिष्ट्री इतना बड़ा ग्यान का सब्जेक्ट नहीं है बहुत बड़ा एस्ट्रोलोजी बहुत ग्यान का भंडार है पर कहीं न कहीं बहुत ज्यादा समिकरण होने के कारण कहीं न कहीं तकलिफे आ जाती है यानि समझने में मिठा संगर्स्ट पक्का पर पामिष्ट्री में अगर आपकी जीवन रेखा इस तरह की है यह इस तरह की है तो आपके जीवन में मीठा संगर्स्ट पकता है प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् तक आपका मिठा संगर्स है तो इतना फर्क है पर साइनों को पहचानने में बहुत ज़रुत है अभी ये साइन इनके पाम पर एक अच्छी सी साइन है जो क्लोज अप में भी मैंने देखा है ये मल्टी मिलियोनेर साइन अब ये साइन है तो कभी न कभी इनको इसका बेनेफिट मिलेगा जरूर पर कहीं से भी थोड़ी सी भी ओपन रह गई तो हो सकता है ये साइन जिरो हो जाए पहली चीज़ दूसरी इनके जीवन में माइन लाइन हाथ तक पूरी डिश्टरब चल रही है तो ये पिरियर तक ये कितने भी उच्छलकुत कर लेंगे इतनी संभावना बंती नहीं कि व्यक्ति भहुत जादा सक्सेस्फुल जाए क्योंकि व्यक्ति को माइन्ड से सपोर्ट नहीं मिल रहा है और याँ पर यूव साइन भी दिख रही हिए पर यह साइन का मतलब यह यूव साइन नहीं है क्योंकि मैंने क्लोज अप इन्होंने बेज़ यह ओपन है compete का ये पार्ट जो जीवन का है वो इतना खरब रहता है कि व्यक्ती परेशान हो जाता है कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है पर इनको चिंता करने की जुरत नहीं है यह यव साइन नहीं है पर दबाओ तो जरूर इनके जीवन में इस पिरियड में आएगा 32 से लेके 36 के पिरियड में अच्छा खासा दबाओ इनके जीवन में आएगा हाँ यव साइन होती तो 100% इनको यूज लेवल की तकलिब इस पिरियड में आती पर यह यव साइन नहीं है कहीं न कहीं ओपन है पर डबल लाइन है दबाओ आएगा सेम इसी तरह पूरी माइन लाइन इस तरह से और सेम देखे तो जीवन रेखा भी मिठा संगर्स दिखा रहे है तो यह सारे समीकरण इस तरह अच्छी साइन होने के बावजुद भी यह साइन का बेनिफिट यह रेखा है खा रही है तो साथ में एक साइन कभी जीवन को परिवर्थित नहीं करती लो डाउट उसका इफेक्ट रहेगा जीवन में पर सारे संभावनाय जब मिक्स होती है तब जाके उसका फल मिलता है उसके पहले नहीं मिलता स्टूडेंट है इसके लिए मुझे लगा कि इनको समझाना ज़रूरी है अब इस पाम में यहाँ पर देखे तो यह पार्ट उभार लिया हुआ है जब इस तरह से उभार लेता है तो व्यक्ति में एक बड़ा माइनस पॉइंट होता है जो चीजे जब समझनी चीए तब समझ सकती कमजोर रहती है और हो जाने के बाद अफसोस होता है कि मुझे यह काम कर लेना चीए था यानि कहीं न कहीं समझदारी में वो शार्पनेस नहीं होती व्यक्ति में जब यह साइन इस तरह से दो उंगलिया उपर की तरफ हो यह सीधी लाइन के आज़ पार यह एक माइनस पॉइंट होता है इनको हमेशा इस तरह से फिल होता होगा उम्र बाइस साली है पर जो सामने अपॉचिनिटी आई हो सकता उस समय समझने में गल्ती हो दो दिन के बाद इनको पता चलता कि मुझे यह कर लेना चीए था यह गल्ती की में यह कारे नहीं किया अब इस पाम को देखे काफी अच्छी position में है पाम शेप स्क्वेरिश है तो व्यक्ती महनती होता है महनत में कोई कमी नहीं रखै इनका अंगूठा भी काफी अच्छा है तो व्यक्ति तो काफी strong होगा इनमें कोई दोर आये नहीं गुरू की उंगली अगर जरा भी बड़ी है सुरी की उंगली से पर लग नहीं रही है यह अगर थोड़ी सी भी बड़ी होती है तो व्यक्ति को थोड़ा सा भी इगो प्रोब्लम अच्छा खासा फिल करता व्यक्ति जीवन में और शनी की उंगली बहुत बड़ी है तो व्यक्ति में एनर्जी लगाने का जो subject होता। वो काफी strong होता है। यह लोग महंती लोग होते हैं जिनकी शनी का उंगली बड़ी होती हैं। और hardworking होते हैं। अभ इनकी उंगलियों को देखें तो यहाँ पर फेलेंज, फर्स फैलेंज इनके बड़े है और उंगलिया भी थोड़ी सी बड़ी है तो analytic personality होती है प्लस माइनस निकालने वाले लोग होती है तो थोड़े से जीवन में slow हो जाती है ये लोग छोटी उंगली काफी दूर चल रही है ये उंगली की खासियत बता दू इनके पूरे विचा आपसे और हमसे कभी मैच नहीं होंगे चाए वो राजनेती हो चाए कोई भी सब्जेक्ट हो कोई भी चाए विज्ञान हो धर्मों हो जितने दुनिया में सब्जेक्ट है सब में इनकी राय आम लोगों से डिफरेंट होती है जिनकी ये उंगली हटके चलती है और नो डाउ अब यह नहीं कि यह आपकी बातों से सहमत हो गए कि कभी सहमत नहीं हो गे उनके complete अलग विचार होते हैं हाँ इनके साथ एक टेड़ गंट आप स jakiś गुमों इनके तो आपको पता चलेगा आपने बातों पर इनको सहमत कराया था उससे complete टूंस्ट अनका अलग है यह तो आपको बार-बार बुड़ा न लगे इसके लिए ये आपकी हां में हां मिला लेते पर इनका कम्प्लिट रुष्टिकों अलग होता है एक चीज ये और उंगली ये छोटी है तो व्यक्ति दोकुमेंटेशन फाइलिंग चीजों को संबाल करकना याद शक्ति मनी मैनेजमेंट ये सारी चीजों में कमजोर होता है कहीं न कहीं अब बुद्परवत पर चले बुद्परवत अच्छा खासा उभार लिये हुए तो व्यक्ति दिखने में सुन्दर होता है बोली उसकी अच्छी खासी होती है व्यापारवानी जिके गुण भी अच्छे खासे होते है उस व्यक्ति में और यहां पर कोई स्ट्रॉंग गुंग करने होगी तो इनको यहां पर एक लाइन जाती होगी या दो लैन या तीन लाइन एक भी हो तो चलती है पर उस लाइनों को कट करने वाली एक रेखा चाहिए तो यह आप इस सास्त्रो से पैसा कमा सकते हो अगरिये कट करने वाली line नहीं है तो आपका chances काफी कम हो जाता है earning का इस विशे में अब चलते इनके सुर्य परवत पर सुर्य परवत पर देखे तो कोई सपष्ट रेखा नहीं बनी हुई है छोटी छोटी रेखा है इसके अलावा कुछ नहीं हाँ multiple property की sign इनके हाथ में clear cut बनी हुई है तो जीवन में multiple property जरूर बनाएंगे बाकी कोई sign इनके सुर्य परवत पर नहीं है तो ज़्यादा संगर्ष नहीं करना पड़ता व्यक्ति को जीवन में easily सफलता basic सफलता आसानी से मिलती है और इन्होंने question भी किया है क्या मेरे हाथ में शुक्रवला है यस आपके हाथ में शुक्रवला है पर वो break में है तो कहीं न कहीं mood swing का problem आपको रहता ही होगा कहीं न कहीं पर ये धन देने में आपको हमेशा सायता करेगा जा आम इंसान एक हजार कमाएगा वह आप लाखो कमागो कमाऊगे उसमें कोई दो रायन है और आपके हाथ में इतनी अच्छी सायन बनी है तो हो सकता है भविश में आप करोड़ों भी कमाऊगे अब शनी परवत पर चले शनी परवत पर एक रेखा इस तरह से चल रही है एक और एक और और मनी रिसीविंग एंटेना भी बने हुए और ये भी रेखा एंट तक है तो बुड़ा पे तक अनिंग होती रहेगी इनके जीवन में को तकलिफ आने वाली निहीं और अर्शनी परवत तो आलस क्या होता इनको पता ही नहीं होता ये एनर्जेटिक लोग होते है पर टुकडो टुकडो में चल रही है раेखा एक इधर भी चल रही है एक इधर भी चल रही है यहां पर भी चल रही है तो बुरा पे मैं कई सोर्सों से income इनके पास आती रहेगी और एक ऐसी sign है अगर यह mix हो जाती है तो इनका धर्म के प्रती complete नजरिया अलग होगा यह कहीं पर भी इस तरह से अगर sign बन जाती है तो यह तरह की फिश हुई पर इसका पैसे से लेना देना नहीं है यह आपको धर्म के बारे में एक अलग ही नजरिया देती है जो आप लोगों को समझा नहीं पाते और लोगों को समझा भी दिया तो लोग समझ नहीं पाएंगे इतना डिफ्रेंट नजरिया होता आपका अब चलते आपके गुरु परवत पर गुरु परवत पर देखे तो एक सीधी रेखा चल रहे हैं यह व्यक्ति को पामिष्ट्री या एस्ट्रोलोजी वास्तु सास इस तरह के कोई भी जो साइन्स है उसके प्रती इंट्रेस्ट दिलाती यह व्यक्ति धार्मिक बनता है और यहाँ पर होरिजन्टल लाइने चल रही है तो मल्टिपल इंकम के सुरोत इनके जीवन में बने रहेंगे थोड़े व्यक्ति को परिवार से दूर सेटल करता है एक तो दूर होते हैं दूसरा यहां पर उभार जादा है जब यहां पर उभार जादा होता है तो व्यक्ति के जीवन में एक तो गुरु परवत छोटा होने पर कभी-कभी साधी डिले भी होती है और परिवार के मदभेद भी मि तो अंदुनी मंगल पर बहुत सारी रेखाय है इस तरह की रेखाय जब होती है तो व्यक्ति चिंता रखने वाला इंसान रहता है हमेशा चिंता तूर रहता है इंद्रेखाओ के कारण और इसका हिलाज है बोले नात के मंदिर पर डेली जल चड़ाना और मेडिटेशन करना बहुत फर्क पढ़ता है जीवन में और अंदुनी मंगल न ज्यादा मजबूत है स्वारी न ज्यादा मजबूत है न ज्यादा स्ट्रॉंग है तो मद्यम टैप की एनरजी इनके जीवन में रहेगी और भारी मंगल बहुत अच्छा है तो जब किसी से मिलते होंगे तो एनरजी के साथ मिलेंगे सामने वाला comfortable फिल करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है इनका चंद्रपरवत देखे तो चंद्रपरवत देखा जाए तो स्पेस काफी अच्छा मिला हुआ है चंद्रपरवत को व्यक्ति की जो सोच होती है वो काफी refined होती है नेड़े शक्ति अच्छी होती है व्यक्ति की यह सारे गुन चंद्रपरवत से मिलते हैं और यहां पर एक बहुत बढ़िया sign इनके हाथ में बनी हुई है पर वो फिल हाल अधूरी है क्योंकि यह देखिए यहां पर open है और यहां से चली और यह ब complete होगी इनके जीवन में बल्ले बल्ले हो जाएंगे यह पार्ट open रहा है तो यह लेडर तो बन रहा है पर फिलाल अधूरा है हाँ क्लोज अप में देखते हैं तो कहीं न कहीं जॉइंटिंग दिख रहा है पर open भी दिख रहा है पर यह है sign तो कभी न कभी अपना फल जरू सारी बुद्रेखाओं के द्वारा बन रहा है तो जीवन में धन तो भरपूर कमाएंगे धन के मामले में ज्यादा तकलिफ नहीं आएगी क्योंकि अर्द शुक्रवले भी है और साथ में मनी ट्रेंगल भी काफी अच्छी स्थिती में खर्च का पैमाना जरूर रहेगा पर इंकम के सुरोत तो भरपूर डावलप होंगे इनके जीवर में उसको रोक नहीं सकते ही है अब चलते हैं इनके शुक्र परवत पर शुक्र परवत पर देखे तो बहुत स्ट्रॉंग शुक्र परवत नहीं है तो लगजरी के पीछे ये नहीं भागेंगे और थोड़ा सा श जल्दी पैसे खर्च नहीं होते उस व्यक्ति के हाथ से तो ये एक माइनस पॉइंट रहता है जब आपका शुक्र परवत उठा हुआ ना हो कहीं से दबा हो पर ऐसा कोई माइनस पॉइंट नहीं है शुक्र परवत में कि जिसका डिसकस किया जाए पर फिर भी वो लेवल का शुक्र परवत नहीं है जो एक उसा देता हो व्यक्ति को एक शुक्र परवत जिसका अच्छा होता हो वो काफी उसा हित रहता है जीवन में तो ये एक माइनस पॉइंट इनके जरूर है अब चलते इनके रिदे रेखा पर रिदे रेखा भी देखे तो यहां से चल रहे लोगों को हेल्प करते और वो पैसा वापस नहीं आता और ये लाइन देखे तो सीधी चल कर चल रही है हां इनमें एक माइनस पॉइंट होता है ये किसी को प्यार का प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं ये एक सबसे बड़ा माइनस पॉइंट होता है समझो ये जवान है इनको कोई फ्रेंड का साथ मिल गया फिमेल फ्रेंड का अगर उससे इश्क भी भी हो गया तो इनके मूँ से कभी एकरार नहीं होगा क्योंकि इनको प्रदर्शन करना नहीं आता ये एक माइनस पॉइंट होता है पर भरो से लायक इंसान रहते हैं किसी के सो रुपे भी बाकी होंगे तो देंगे बाकी हार्ट लाइन काफी अच्छी है कोई चिंता की बात नहीं है स्मूथ जीवन जिएंगे अब इनकी माइन ये एक सबसे बड़ा इन लोगों में प्लस पोइंट होता है पर किसी के बंदन में यह काम नहीं कर पाते है कहीं जॉब करना होगा तो इनके बस की बात नहीं है और करेंगे भी तो भी अपनी मर्जी का जॉब होगा अपनी जहां सुनी जाती होगी वहां किसी के बंदन में रहना इनको पसंद नहीं आता और सुनेंगे सब का पर करेंगे अपना मन का जिद्धी रहते इस तरह की जब रेखा होती है और इसी माइन लाइन को देखे तो इस पार्ट तक ये कम्प्लिट लगबग 36 साल या 34 साल तक लगबग 36 साल तक ये डिश्टब चल रही है तो ये पिरियड तक ये दवाओ जहलेंगे अपने जीवन में क्योंकि माइन लाइन पर भौत सारे धुईब जेसी स्थिती बन रही है और काचकुछ है तो इस तरह की जो माइन लाइन रहती है ये संगर्स दिखाती है पर उसके बाद इनकी माइन लाइन अच्छी चल कर इस तरह से चल रही है और यहां से एक रेखा भी जा रही है तो ये लिखने के कारे में भी ऐसे लोग अच्छे रहते हैं ये चाहे तो अपनी किताब भी लिख सकते हैं भविश में, क्यूंकि जिनके भी माइन लाइन से इस तरह से एक साखा निकली, तो वो अपनी किताबे भी चाप सकते हैं, पर 36 साल तक इनके जीवन में संगस रहेगा, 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 उसको ये रोक नहीं पाएंगे, अब चलते हैं, और माइन लाइन थोड़ इसी छोटी है, तो एक्ष्ट्रा दबावाने पर ये विश्वोटक बन जाते होंगे, और एक आफशूट माइन लाइन पर इस पार्ड माइन बूद परवत की और देख रहा है, और ये पिरियड होगा लगबग उम्रके 40 या 42 साल के आस-पास कोई अच्छी अपरजुनिटी इनको जीवन में मिलेगी, और यहां से ही देखिए, इनकी जो फेट लाइन है, ये स्ट्रॉंग होकर आगे बढ़ रही है, अब चलते इनकी जीवन रेखा पर, जीवन रेखा को बहुत पास से देखे, तो देखिए आप ट्रेंग जीवन में रुकाओट आती होगी, यात्रा होती होगी, और इसी रेखा उपर देखे, यहां पर continue आपशुट भी जा रहे, तो सफलता यात्राए और रुकाओटे, सफलता यात्राए और रुकाओटे, ये लगबग 36 साल तक इसी तरह इनके जीवन में चलेगा, इस पिरिय कर घुमाओ ले रही है, और काफी पतली रेखा है, तो सरीर के प्रती काफी ध्यान रखने वाले, तोल-तोल के खाएंगे, इसमें इतना ऐरन, इतना विटामिन, ये खाने से सर्दी होती, ये खाने से बुखार आता है, ये सारी चीजों का आकलन करके भोजन करेंगे, यान इन शौट सरीर का काफी ध्यान रखेंगे, और ये जब कव लेती है, तो ये पारिवारिक सोच वाले इंसान रहते, परिवार के प्रतिक व्यक्ती से टच रहता है, इनका, बागी जीवन रेखा काफी स्मूथ है, कोई प्रॉब्लम जैसी स्थिति नहीं, आगे फिर रुकावटे नहीं है, इनके जीवन रेखा पर, हाँ, एक दो राव रेखा है, पर वो काफी पतली है, और ये भी राव रेखा है, काफी स्ट्रॉंग नहीं है, हलकी हलकी है, पर रुकावटे, यात्रा है, प्रोग्रेस, रुकावटे, यात्रा है और प्रोग्रेस, इस तर कर सीधि उपर तक गई एक रेखा इनकी यहां से निकली और यह इस दरह से आगे बढ़ी जänderर हुरह रहो रखा से यह निकलती है तो व्यक्टी का अचानक विकास होता है अब वह कौन से समय होता है क्या होता है पर और अचानक विकास होता है अचानक सड़न गती अपर लेवल में पहुंच जाता है और मल्टीपल इंकम के सुरोत इनके जीवन में हमेसा बने रहेंगे क्योंकि बहुत सारी फेट लाइने इनके जीवन में साथ साथ में चल रही है तो यह मल्टीपल इंकम वाले इंसान रहें तो फेट लाइन पर तो ऐसा कोई माइनस पॉइंट मुझे दिख नहीं रहा है हाँ इनके हाथ में यह शुक्रवल है एक वनी ट्रैंगल थोड़ा सा अधूरा है पर भविश में कंप्लीट हो गया तो अच्छा कासा बच्चत करेंगे और नई भी कंप्लीट हुआ तो भी इं 30 साल तक तो इनको मीठा संगर्स जहल नहीं है तो आशा रखता हूं इनके सभी प्रश्णों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद